Study of birds. Birds की डाइवर्स वैरायटी हमारे इर्द गिर्द एनवायरनमेंट में मिलती है। उनकी diversity it is based on the different colours in their plumage और फीदर्स और उनके हैबिटेट की वजह से होता है। सबसे पहले हम बात करते हैं कि जब हम बर्ड्स को स्टडी करते हैं और हम साइंस की स्टडी, हम साइंस में उसको स्टडी करते हैं, तो जिस क्लास में उसको रखा जाता है उसको क्लास एवीज़ बोलते हैं। जितने भी क्लास एवीज़ में रखे जाने वाले बर्ड्स हैं वो उसकी डाइवर्स वैरायटी है और उसके अंदर डिफरेंट किस्म की अडेप्टेशंस आई हुई होती हैं जो कि उसकी जनरल कैरेक्टरिस्टिक्स हैं। अब हम देखते हैं कि बर्ड्स के अंदर कौन सी जनरल कैरेक्टरिस्टिक्स पाई जाती हैं। जैसा कि बर्ड्स वार्म ब्लडेड होते हैं, बॉडी का टेम्परेचर वो रेगुलेट कर सकते हैं, इनके अंदर हाई मेटाबॉलिक रेट पाया जाता है जिसकी वजह से ये वोरेशियस फीडिंग करते हैं, बार बार थोड़ा थोड़ा करके ये खाते रहते हैं ताकि इनका मेटाबॉलिक रेट हाई रहे, क्योंकि इन्होंने जो नेक्स्ट अडेप्टेशन है जिसके बारे हम डिस्कस करने वाले हैं उसको फुलफ़िल करना है। जो नेक्स्ट अडेप्टेशन है वो इनके अंदर है फ़्लाइट की। अब फ़्लाइट के लिए इनमें विंग्स डेवलप हो जाते हैं जो कि फोर लिम्स हैं। विंग्स जो हैं it is these are the adaptations for their flight mechanism. अब हम बात करते हैं कि क्योंकि इनको फ़्लाइट करना होता है, एयर से मूव करना है, तो इनका बॉडी का वेट और इसके स्केलेटन के बारे में आ, क्या इसकी सिचुएशन होती है। तो क्योंकि they are adapted for a flight mechanism और अ फ्लाइट बिहेवियर, जिसकी वजह से इनका जो बॉडी का वेट है वो uh, कम होता है because of the presence of air spaces. फिर हम देखते हैं कि ये इनकी जो स्केली स्किन है जो कि इनके लेग्स पे है वो किस तरह से और क्यों बनती है। तो कहा यह जाता है कि रेप्टाइल्स जो हैं वो फर्दर इवॉल्व होके बर्ड्स में कन्वर्ट हुए, तो जिसकी वजह से जो स्केल्स हैं बर्ड्स, जो स्केल्स हैं वो बर्ड्स की लेग्स के ऊपर मौजूद हैं, पूरी बॉडी के ऊपर नहीं। तो इससे ये पता चलता है कि they are reptiles are the ancestors of birds. फिर उसके बाद इस क्योंकि इनमें जो मेजर अडेप्टेशन है वो इसकी फ़्लाइट मैकेनिज़्म है, तो इसमें जो स्टर्नम बोन है वो डेवलप होके कील बनाती है और कील वो इनकी बोन का पार्ट है जो कि बाद में फ़्लाइट मसल्स के साथ अटैचमेंट का काम करती है। So keel it is present in the axial region, middle line में ये प्रेजेंट बोन होती है जो कि which act as an attachment for the flight muscles. That's why keel की वजह से ही ये बर्ड्स एयर में विदाउट टर्बुलेंस आराम से स्ट्रीमलाइन बॉडी बनाकर ये मूव कर सकते हैं। डाइजेस्टिव सिस्टम के बारे में हम देखते हैं तो बर्ड्स में जो डाइजेस्टिव सिस्टम है वो कुछ इस तरह से डेवलप हुआ होता है कि जो स्टमक है, जब फूड इनकी बॉडी में जाती है तो crop, it is a one of the part of the digestive system, उस क्रॉप के अंदर फूड स्टोर होती है और चंक बाय चंक थोड़ा थोड़ा करके फिर वहाँ बाकी के डाइजेस्टिव सिस्टम में ड्रॉप कर दी जाती है। लेकिन जो इंसेक्टिवोरस बर्ड्स हैं उनके अंदर क्रॉप नहीं प्रेजेंट होता। अगर हम क्रॉप की डायग्राम बनाएं तो हम देखते हैं कि क्रॉप किस जगह पे और किस तरह से वो नज़र आता है। तो यहाँ पर अगर आ, किसी एक बर्ड की ईसोफेगस से जो वो अगर सीड्स इनटेक कर रहा है तो उस टाइम पर ये सबसे पहले इस क्रॉप रीजन में इसके अंदर फूड आएगी और फिर यहाँ से फूड आहिस्ता आहिस्ता बाकी स्टमक के जो पार्ट्स हैं उसमें होती हुई ये इंटेस्टाइन में जाएगी। So this one is the crop region. Crop region में आके ये फूड को स्टोर करते हैं और फिर चंक बाय चंक डाइजेशन के लिए आगे पार्ट्स में ड्रॉप की जाती है। हमने पिजन मिल्क के बारे में तो बहुत सारी जगहों पे पढ़ा है कि पिजन मिल्क क्या है। तो पिजन मिल्क यही है कि जो पिजन्स हैं फूड जब इनटेक करते हैं और अपनी बेबीज़ को फीड कराना होता है, उन्हें उनको इससे उनको जो भी उन्होंने ख़ुद खाया है वो अपने बच्चों को खिलाना होता है, तो उस टाइम पर फॉर एग्ज़ाम्पल उन्होंने सीड्स इनटेक किए तो वो क्रॉप में जाके स्टोर होते हैं और क्रॉप से वो एक थिक सा मटेरियल जो कि मिल्क शेप में नज़र आ रहा होता है, वाइटिश सा होता है, वो दोबारा से इसके मुंह में आता है और फिर वो अपने बेबी या यंग वंस को फीड करवाते हैं। सो, इस तरह से इनका डाइजेस्टिव सिस्टम डेवलप हुआ होता है according to their diet, according to their जिस चीज़ के ऊपर उन्हें फीड करना है। फिर हम देखते हैं इनका हार्ट। हार्ट इसमें प्रॉपरली डेवलप्ड है, फोर चैम्बर्ड है, जिसकी वजह से ये these are the successful animals on the terrestrial environment. अच्छा, तो इसमें हम बर्ड्स में हमने बात की टेरेस्ट्रियल एनवायरनमेंट, इसके अलावा कुछ बर्ड्स ऐसे भी हैं जो कि वाटर के ऊपर स्विम करके थोड़ी देर के लिए वहाँ पे अपना हैबिटेट बनाते हैं, जैसे वेटलैंड्स पर जाके रहते हैं, जो लेक्स हैं उसके ऊपर जाके थोड़ी देर के लिए रुकते हैं, या वहाँ पर क्लाइंब करके वो इंसेक्ट्स वगैरह ईटिंग करते हैं। सो, जो बर्ड्स हैं वो ऐसे एनिमल्स हैं जिनकी बड़ी एक डाइवर्सिटी पाई जाती है, उनके कलर्स में, उनके बिहेवियर में, फीडिंग बिहेवियर में, उनके हैबिटेट में एक डाइवर्सिटी पाई जाती है ऑल ओवर द वर्ल्ड।
अब हम बात करते हैं Birds की डिफरेंट जो रिप्रेजेंटेटिव कुछ मेंबर्स हैं उसके बारे में डिस्कस कर लेते हैं। जैसा कि पिजन है, स्पैरो है, पैरट्स हैं। ये एक कॉमन किस्म के Birds हैं जो हमें आम देखने में मिलते हैं। सबसे पहले हम देखते हैं कि इसका साइंटिफिक नेम क्या है। जैसे पिजन का साइंटिफिक नेम है कोलम्बा लिविया, पैरट का साइंटिफिक नेम है साइटोक्यूला यूपेरिया और स्पैरो का साइंटिफिक नेम है पैसर डोमेस्टिकस। जैसे ही आप यहाँ पे पिक्चर में देख रहे हैं कि Birds की एक जो कलर है, प्लूमेज है, बॉडी की शेप है, पैटर्न है, बीक है, वो किस तरह से नज़र आ रही है। आप स्पैरो को देखें तो उसमें भी आपको थोड़ी रिलेटिवली स्मॉल नज़र आ रही होगी। फिर उसके बाद हम देखते हैं पैरट्स का, तो पैरट्स के डिफरेंट, उसकी बीक का शेप बिल्कुल डिफरेंट है, कलर डिफरेंट है, लेकिन मेन जो इनका कैरेक्टरिस्टिक है, इनकी जो बाईपीडल लोकोमोशन, यानी कि इनके hind limbs modified for walking या किसी भी प्लांट के ऊपर बैठना है इन्होंने, तो इन फीट्स के थ्रू ये अपने आप को कैप्चर कराते हैं, ये इसका एक मॉडिफिकेशन। फिर इसकी फ़्लाइट फीदर्स हैं, वो इसकी मेन अडेप्टेशंस हैं, और डिफरेंट तरह की जो बीक्स हैं, डिफरेंट शेप्स की जो बीक्स हैं, वो इनमें डिफरेंट Birds में डिफरेंट तरह की आपको देखने में मिलती हैं। लेकिन कॉमनली जो विंग्स हैं, इनमें जो क्लॉज हैं, लेग्स हैं और इनके फीदर्स हैं, वो ऑलमोस्ट सेम जो है एक जनरल कैरेक्टरिस्टिक नज़र आती है सब में। अब वन बाय वन इन सारे जो जिन तीन Birds की हमने बात की है इसके बारे में हम देखते हैं। यहाँ पे है पिजन। पिजन को जो कॉमन नेम है वो कबूतर है। बॉडी को किन रीजन्स में डिवाइड किया है, हेड, नेक रीजन है जो कि बहुत ही ज़्यादा मूवेबल है, आराम से, बल्कि कब आप देखते हैं कि Birds अपनी नेक को बार-बार बहुत स्पीड से इधर-उधर मूव करते हैं, तो काफ़ी मूवेबल इनकी फ्लेक्सिबिलिटी होती है because of the neck bone की वजह से। फिर इसमें है इसका ये ट्रंक एरिया है। ट्रंक एरिया में हम इसका ये, आ, ब्रेस्ट और बैक पार्ट के बारे में बात करते हैं और साथ में है इसका ये एब्डोमिनल रीजन। यहाँ पर इसकी बीक्स के ऊपर ही नॉस्ट्रल्स हैं, आईज़ हैं, और आईज़ के जो प्रोटेक्शन है वो निक्टिनेटिंग मेम्ब्रेन की वजह से होती है जो कि प्रोटेक्शन प्रोवाइड करती है। निक्टिनेटिंग मेम्ब्रेन के बारे में हम नेक्स्ट पिक्चर में देख लेंगे कि वो किस तरह से दिखने में नज़र आती है। फिर बात करते हैं पैरट्स की। पैरट्स के भी सेम वैसे ही बॉडी पार्ट्स हैं जैसे हमने पिजन के बारे में देखा, but their beaks are modified for fruits eating.
फिर हम बात करते हैं स्पैरो की। स्पैरो जो है कॉमनली हमारे घरों में हमें नज़र आती है, जिसे हम चिड़िया कहते हैं, हाउस स्पैरो है। इसके भी बॉडी के सेम वही पार्ट्स हैं। बीक इसकी स्मॉल होती है। सेक्सुअल डायामॉर्फिज्म एग्जिस्ट करती है ऑलमोस्ट सारे बर्ड्स में। सेक्सुअल डायामॉर्फिज्म का मतलब ये है कि मेल और फीमेल मेंबर्स को क्लियरली आइडेंटिफाई किया जा सकता है कि कौन से वाला बर्ड मेल है और कौन सा फीमेल है। और ये डिफरेंट बेसिस की वजह से, जैसे फीदर्स के कलर्स की वजह से, टेल की शेप की वजह से, आ, जो जो हेड रीजन है वहाँ पर प्लूमेज का कलर क्या है, उनकी बेसिस पर इनको आइडेंटिफाई किया जा सकता है कि बर्ड्स की सेक्सुअल डायमॉर्फिज्म किस तरह से है। अगर हम सारे बर्ड्स को देखें तो हर बर्ड में जो फीट्स हैं वो थोड़ी बहुत डिफरेंसेस के साथ होते हैं। फॉर एग्जांपल स्पैरो में जो फीट्स हैं they are adapted for perching. अब देखें यहाँ पर आप स्पैरो को देखें तो उसने किस तरह से अपने क्लॉज को कैप्चर किया हुआ है, क्लॉज के थ्रू उस जगह को, उस ट्विग को कैप्चर किया हुआ है ताकि वो एक स्टेबल जगह पे रह सके। फिर आप देख रहे हैं पिजन की, तो उसके क्लॉज बहुत ही क्लियर नज़र आ रहे हैं। सो ये फ़्लाइट के साथ उन्होंने किस जगह पे लैंड करना है, बाईपीडल लोकोमोशन करवानी है, उसी के अकॉर्डिंग इनके फीट्स मॉडिफाई हुए होते हैं। फिर उसके बाद आती है स्पैरोज़ में egg laying. So at a time sparrows three to eight egg lay करती हैं और सारे बर्ड्स के अंदर पेरेंटल केयर एग्जिस्ट करती है, जिसमें नेस्टिंग से लेकर इनको इंडिपेंडेंट होने तक की केयर करना ये पेरेंटल केयर में आता है। सो, जो बर्ड्स हैं उसकी एक डाइवर्स वैरायटी हमने आ, देखी कि बर्ड्स किस तरह से इनहैबिटेट में होते हैं, किस तरह की शेप्स में होते हैं, किस तरह के कलर्स में होते हैं। तो एक डाइवर्स वैरायटी इसमें नज़र आती है। लेकिन इनकी जो मेन कॉमन कैरेक्टरिस्टिक्स हैं जो हर बर्ड में हैं वो भी आपने देखी कि विंग्स हैं, फ्लाइट फीदर्स हैं, इनमें जो बीक्स हैं वो किस तरह से डेवलप हैं, वो जो बोन्स हैं वो लाइट वेट्स की होती हैं। हर बर्ड के अंदर कील बिल्ड हुआ होता है, कील बोन होती है जिसकी वजह से फ़्लाइट मसल्स को अटैचमेंट साइट मिलती है। तो अभी थोड़ी देर पहले जो मैंने आपको कहा कि जो इनकी आइज़ के ऊपर निक्टिनेटिंग मेम्ब्रेन होती है वो किस तरह से होती है, उसकी हम एक पिक्चर देख लेते हैं कि इस तरह से इसकी निक्टिनेटिंग मेम्ब्रेन है जो कि बर्ड्स की आइज़ को कवर करती है। तो इस तरह से डियर स्टूडेंट्स हम देखते हैं कि बर्ड्स की अगर हम डाइवर्स वैरायटी को देखना स्टार्ट करें तो हम क्लियर अपनी विजुअलाइजेशन से विजुअलाइजेशन से देख सकते हैं कि बर्ड्स की आ, किस तरह की एक्सटर्नल कैरेक्टरिस्टिक्स हैं और उन कैरेक्टरिस्टिक्स की बेसिस पर उनको डिफरेंट क्लासेस में क्लासीफाई किया गया है कि उनका लिविंग स्टाइल, लाइफ स्टाइल किस तरह से है।
तो ये एक बड़ा एक इंटरेस्टिंग सब्जेक्ट बन जाता है कि हम जब डिफरेंट बर्ड्स के बारे में देखते हैं कि कहाँ पर कौन सा बर्ड है, लिविंग स्टाइल क्या है, लाइफ स्टाइल क्या है, लाइफ स्पैन क्या है, एटसेट्रा।